और आइए अब बात कर लेते हैं उत्तर प्रदेश की। और उत्तर प्रदेश में आज जहां रिव्यू जो है वो चल रहा है कि आखिर हार हुई तो किन वजह से हुई, तो इस बीच एक मुलाकात पर सबकी नजर टिकी हुई है। गोरखपुर में संघ प्रमुख मोहन भागवत और सीएम योगी की मुलाकात होने जा रही है और ये मुलाकात काफी अहम है क्योंकि मुलाकात उन तमाम बयानों के बाद हो रही है जहां पर इस तरह की अटकलें लगने लगी थी कि संघ नसीहत दे रहा है, क्या अहंकार होने का इशारा कर रहा है, पार्टी के भीतर क्या नाराज है, तरह तमाम तरह की बातें चल रही। तो ऐसे में अब यूपी में हार पर जब चिंतन होगा, विचार विमर्श होगा, तो गोरखपुर में क्या कुछ इस मुलाकात के भीतर होने वाला है, ये सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। 2024 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी को सबसे बड़ा झटका अगर कहीं लगा तो वो यूपी में लगा। यूपी में हुए इस नुकसान को लेकर बीजेपी अपनी तरफ से तीन लेवल का, थ्री स्टेज का आ, वो रिव्यू करा रही है, पता लगा रही है कि भीतरघात हुआ तो कहां से हुआ, गलती हुई तो किसकी हुई। इस बीच ये भी कहा जा रहा है कि आरएसएस बीजेपी के बीच में सब कुछ ठीक नहीं है। हालांकि इसको लेकर सफाइयां भी आ रही हैं क्योंकि आरएसएस का फंक्शन का तरीका ये नहीं होता है, वहां पे सिर्फ एक्सचेंज ऑफ थॉट्स होता है, सजेशंस होते हैं और इंट्रोस्पेक्शन होता है। लेकिन गोरखपुर में जब मुलाकात होगी आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और आरएसएस के प्रमुख मोहन भागवत के बीच, तो बात क्या होगी? क्या जो कुछ रिपोर्ट योगी के सामने आई है अपने बनारस प्रवास के दौरान और अभी तक जो उन्होंने मुलाकातें की हैं तमाम पार्टी के पदाधिकारियों से, मंत्रियों से, तो वहां से क्या कुछ निकल कर आएगा? क्या वो आरएसएस को अपनी रिपोर्ट के बारे में जानकारी देंगे? आरएसएस की तरफ से क्या उनको कुछ सलाह मशवरा, अपनी जो जानकारी उनके जो सर्वे से आई होगी वो साझा करेंगे? तो ये तमाम सवाल यहाँ पर इस मुलाकात को लेकर उठाए जा रहे हैं। थोड़ी देर पहले योगी आदित्यनाथ गोरखपुर पहुंच गए हैं। सीएम योगी आज शाम को इस मुलाकात के लिए आरएसएस चीफ से एसवीएम स्कूल इस मुलाकात को करने के लिए जाएंगे। लोकसभा चुनाव में यूपी के परिणाम आने के बाद योगी और भागवत के बीच ये पहली मुलाकात होगी। सीएम योगी और आरएसएस चीफ भागवत के बीच होने वाली इस मीटिंग के कई मायने भी हैं। कहा जा रहा है कि इस मुलाकात में योगी और भागवत के बीच यूपी के नतीजों पर चर्चा हो सकती है। भागवत और योगी की इस मीटिंग में लोकसभा के चुनाव में यूपी के अंदर बीजेपी की घटी सीटों पर मंथन होगा। पूर्वांचल में, अवध में, बुंदेलखंड में क्या कुछ हुआ है इस पर भी बातचीत होगी और भविष्य की राजनीति कैसी होगी, आने वाला विधानसभा चुनाव होगा उसमें किस तरह की तैयारी करनी है उस पर अभी से मंथन जो है वो शुरू हो जाएगा। यूपी में बीजेपी की घटी हुई सीटों पर मंथन होगा, भविष्य की रणनीति पर चर्चा होगी, पूर्वांचल की हारी सीटों पर फीडबैक जो आरएसएस को अपनी तरफ से मिला है वो साझा किया जाएगा और जो योगी इतने दिनों से जो मुलाकातें करके फीडबैक जो है वो जुटा रहे हैं, तो एक तरह से इंफॉर्मेशन का आदान प्रदान होगा। योगी को मजबूत करने का संदेश भी जो है इस मुलाकात के जरिए दिया जा रहा है। और यहां पर इस बार बीजेपी को यूपी में जो झटका लगा है उससे खुद बीजेपी भी हैरान है। लोकसभा चुनाव में बीजेपी यूपी के अंदर बासठ सीटों से घटकर तैंतीस पर आ गई और सबसे बड़ी पार्टी नहीं है। यूपी में बीजेपी का वोट शेयर उनचास फीसदी से घटकर इकतालीस फीसदी हो गया।
अयोध्या राम लहर के बाद राम मंदिर के बावजूद भी ये अहम सीट बीजेपी हार गई, तो इसलिए ढेर सारे सवाल जो हैं वो उठ रहे हैं। पूर्वांचल में तो बीजेपी का लगभग लगभग सुपड़ा साफ हो गया। पूर्वांचल की आजमगढ़, जौनपुर, लालगंज, मछली शहर, गाजीपुर, घोसी, बलिया, सलेमपुर, चंदौली, रॉबर्ट्सगंज जो है वो सीटें तमाम अच्छे खासे मार्जिन से हारी है। सिर्फ एक सलेमपुर की सीट छोड़ दें तो जहां पर मार्जिन चार हजार से भी कम का रहा था। तो यहां पर सवाल यह है कि आखिर जनता की नब्ज टटोलने में गलती कहां हुई? क्या जो विधायक थे, जो वहां पर बूथ के नेता थे, जो जिलाधिकारी थे, उन्होंने उतना सहयोग नहीं दिया या फिर गलत प्रत्याशी का चुनाव किया गया? तो आखिर गलतियां कहां हो गई हैं, मैसेज कहां गलत चला गया, या आरक्षण के मुद्दे पर जो नैरेटिव बनाया गया था विपक्ष की तरफ से उसकी काट नहीं कर पाई? तो जो तमाम चिंतन मंथन के बाद चीजें निकल कर आएंगी वो हो सकता है कि इस मीटिंग के दौरान डिस्कस हो। लोकसभा चुनाव में खराब नतीजे आने के बाद आरएसएस की तरफ से बीजेपी को लगातार नसीहत भी दी जा रही है। मोहन भागवत और इंद्रेश कुमार बीजेपी को अहंकार छोड़ने की सलाह दे चुके हैं। हालांकि बाद में इंद्रेश कुमार ने अपने बयान से यू टर्न ले लिया था, लेकिन भागवत ने क्या कुछ कहा था इन नतीजों के बाद और कैसे फिर सवाल उठने लगे थे, जरा वो सुनिए पहले।
काम करे, लेकिन मैंने किया ये अहंकार न पाले तो हम इस देश की सच्ची सेवा कर रहे हैं, ऐसा होगा। और अपने देश को हम सब लोगों के सच्चे सेवा की आज आवश्यकता है और विश्व को भी आवश्यकता है। भारत का वो जीवन ध्येय है।
वहीं इंद्रेश कुमार ने भी बीजेपी की कम सीटें आने का कारण जो है वो अहंकार बताया था। इंद्रेश कुमार ने कहा था कि जो लोग राम की पूजा करते हैं उनका बड़ा गुरूर हो गया था, इसीलिए भगवान राम ने उन्हें दंड दिया। लेकिन फिर इंद्रेश कुमार ने जब देखा बयान से खूब कंट्रोवर्सी हो रही है, सवाल उठ रहे हैं, तो यू टर्न ले लिया। इस बार इंद्रेश कुमार ने कहा कि देश में राम भक्तों की सरकार बनी है और राम विरोधी आज भी सत्ता से बाहर हैं।
जिन्होंने राम की भक्ति की पर धीरे धीरे अहंकार आ गया, उस पार्टी को सबसे बड़ी पार्टी घोषित कर दिया, पर उसका और जो पूरा उसको मत मिलना चाहिए, जो शक्ति मिलनी चाहिए, वो भगवान ने अहंकार के कारण रोका। जिन्होंने राम का विरोध किया उनमें से किसी को भी शक्ति नहीं दी, सब मिलकर भी नंबर एक नहीं बने, नंबर दो पर खड़े कर दिए। इसलिए प्रभु का न्याय बड़ा विचित्र नहीं है, बड़ा सत्य है, बड़ा आनंददायक है। इसलिए जिस पार्टी ने भक्ति की, अहंकार आया, उसको 241 पर रोक दिया, पर सबसे बड़ी बना दी।
इस समय का एक एब्सोल्यूट ट्रुथ है, वो ये है कि जिन्होंने राम का विरोध किया वो सब जोर लगाने पर भी सत्ता की तरफ बढ़ नहीं सके, सत्ता में आ नहीं सके। जिन्होंने राम के प्रति भक्ति की और मिलकर चले, वह सत्ता में आज आ गए हैं। आज श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश के अंदर एनडीए की सरकार बन चुकी है। मैं आपके माध्यम से देशवासियों को अपील करूंगा कि सब कंधे से कंधा मिलाकर, कदम से कदम जोड़कर, दे एकजुट होकर देश को आगे बढ़ाएं।
तो यूपी के नतीजे जो हैं मनमाफिक नहीं आए, पार्टी भी हैरान थी। इस बीच आरएसएस का बयान आ गया, बयान को लेकर सवाल उठे और अब हो रही है योगी और मोहन भागवत जी के बीच में मुलाकात गोरखपुर में। रुचि, मुलाकात को लेकर कयास अपनी जगह लगाए जा रहे हैं, कब तक ये मुलाकात संभव है और क्या कुछ, हालांकि आरएसएस कैसे ऑपरेट करता है किसी को नहीं पता चलता है, लेकिन फिर भी जो कयास है वही बताइए कि क्या कुछ कहा जा रहा है, इस मुलाकात का एजेंडा क्या होगा, क्या बातें होंगी?
देखिए, आज मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ का जो प्रोग्राम जारी हुआ है उसमें इस मुलाकात का कहीं जिक्र नहीं है, लेकिन जो ये मुलाकात होती है, जब भी मुलाकात मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की मोहन भागवत या संघ के जो शीर्ष नेता आते हैं लखनऊ में या उत्तर प्रदेश में, वो कार्यक्रम जारी नहीं किया जाता, वो मुलाकात होती है, उसको कहते हैं कि शिष्टाचार वर्ष भेंट है। अब आ, दोनों लोग गोरखपुर में हैं, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ भी गोरखपुर में, मोहन भागवत, तो ऐसा कहा जा रहा है कि मुलाकात तो जरूर होगी, हो सकता है देर शाम तक ये मुलाकात हो। और क्योंकि नतीजे आए हैं और उत्तर प्रदेश के नतीजों ने सबको चौंकाया है, तो ये बिल्कुल साफ है कि जब मुलाकात होगी तो उत्तर प्रदेश के नतीजों पर भी बात होगी कि आखिर ऐसा क्या हुआ कि यूपी में बीजेपी की हालत ऐसी हो गई। जो कहा जा रहा था कि यूपी बहुत ज़्यादा सेफ है, यहाँ कोई ज़्यादा नुकसान बीजेपी को नहीं होने वाला, तो आखिर क्या बातें हुई, तो इस बात पे ज़रूर चर्चा होगी।
जी
और ख़ासतौर से कहा जा रहा है अयोध्या पे ज़रूर बात होगी कि आखिर अयोध्या सीट बीजेपी क्यों हार गई, जहाँ राम मंदिर अभी बन के तैयार हुआ है। जी पिनाज।
बिल्कुल रुचि, इस मुलाकात पर नजर आप बने बनाए रखिए, क्या कुछ अपडेट निकल कर आता है इस मुलाकात के बाद हम आपसे जानेंगे। लेकिन नतीजे जो हैं, जाहिर सी बात है बीजेपी को अभी भी जो है परेशान कर रहे हैं, लगातार चिंतन मंथन जारी है कि आखिर यूपी के अंदर क्या हो गया जहां पर मोदी योगी का डबल इंजन काम कर रहा था। लखनऊ में लगातार कानपुर क्षेत्र की हारी सीटों की समीक्षा हुई, परसों अवध पर चर्चा हुई। इस बीच बड़ी खबर है कि यूपी में हारे उम्मीदवारों के फीडबैक के आधार पर भीतरघात करने वालों पर बीजेपी का बड़ा एक्शन हो सकता है। जी हां, तीन स्तरीय रिपोर्ट जो है अलग अलग स्तर पर तैयार की जा रही है और क्या वजह रही हार की ये पता लगाया जा रहा है। और कई जगहों पर कहा जा रहा है कि जो सिटिंग विधायक थे उन्होंने कैंडिडेट को उतना समर्थन नहीं दिया, कहीं पर जो बूथ स्तर के जो तमाम लीडर्स थे उनका सपोर्ट नहीं रहा, उन्होंने कार्यकर्ताओं को उतना ज़्यादा काम के लिए प्रेरित नहीं किया, बूथ तक मतदाताओं को लेकर नहीं आए। तो इन तमाम चीज़ों को, फैक्टर्स को जब वेरीफाई कर लिया जाएगा और उसके बाद कहा जा रहा है कि इस पर कड़े एक्शन लेने की तैयारी भी आलाकमान कर रहा है।
यूपी में खराब प्रदर्शन पर बीजेपी की जो रिपोर्ट बनी है उसके बारे में भी जरा जानकारी ले लीजिए कि क्या कुछ इन रिपोर्ट्स का आधार रहा है और किस तरह से रिपोर्ट काम कर रही है। पहली में उम्मीदवारों से फीडबैक है कि भाई ये उम्मीदवारों ने क्या कहा, कि उन्हें क्या लगता है हम क्यों हार गए, क्या कमी रह गई। दूसरी रिव्यू टीम की रिपोर्ट है जो अपने स्तर पर रिव्यू कर रही है कि क्या कुछ कारण थे, और मंडल लेवल की रिपोर्ट है, यानी कि ग्राउंड में बिल्कुल ग्रास रूट लेवल पे जाके भी पता किया जा रहा है कि कार्यकर्ता के मन में क्या है। उम्मीदवार के मन में पचास सवाल हैं तो कार्यकर्ता के मन में क्या है, उसका क्या रोष था, उसकी क्या दिक्कत थी, क्या उस उम्मीदवार से शिकायत थी, तो ये भी पता लगाने की कोशिश हो रही है। तीनों रिपोर्ट्स की फाइंडिंग्स को कंपाइल किया जाएगा और उसके बाद केंद्रीय नेतृत्व को भेजी जाएगी। और रिपोर्ट के आधार पर जो खबरें आ रही हैं कि कुछ लोगों ने अपनी ही कैंडिडेट को हराने का काम किया क्योंकि वो टिकट की चाह रखते थे, आपस में नहीं बनती थी, तो वहां पर उनके साथ एक बार चिंतन मंथन होने के बाद, फाइनलाइज होने के बाद उन पर एक्शन भी लिया जा सकता है। तो यूपी में बीजेपी की हार पर मंथन जारी है, तो वहीं दूसरी ओर नीट परीक्षा को लेकर देश भर में महासंग्राम चल रहा है। इस बीच नीट परीक्षा को लेकर बिहार से भी बड़ी खबर आ रही है। परीक्षा को लेकर पटना पुलिस और आर्थिक अपराध इकाई की जांच और तेज हो गई है। आर्थिक अपराध इकाई ने नीट के नौ परीक्षार्थियों को नोटिस भेजा। आपको बता दें कि एनटी की तरफ से जानकारी मिली थी उन तमाम जिनके रोल कार्ड मिले थे उन छात्रों के बारे में। अब पुलिस ने उनको नोटिस भेजा है, पूछताछ के लिए बुलाया है। नौ स्टूडेंट्स के माता पिता को भी सवाल जवाब का सामना करना पड़ेगा। छात्रों को पेरेंट्स के साथ पूछताछ के लिए बुलाया गया है। इस बीच आपको बता दें कि पटना में किस तरह से पेपर लीक का मामला जो है वो सामने आया था। एनटीए से सहयोग की बात नहीं की जा रही थी और अब जब नाम आए हैं तो इकोनॉमिक ऑफेंस यूनिट जो है उन तमाम छात्रों को और उनके पेरेंट्स के साथ पूछताछ करेगी। इस बीच सुप्रीम कोर्ट में नई याचिका भी दाखिल हुई है। अब तक सुप्रीम कोर्ट में क्या क्या हुआ है उसकी पूरी डिटेल आपको देंगे, लेकिन उससे पहले अभी अभी पटना से नीट छात्रों की प्रोटेस्ट की तस्वीरें देख लीजिए कि पटना में किस तरह से छात्र जो हैं उनका गुस्सा जो है वो अब सड़कों पर फूट रहा है। वो कह रहे हैं कि किस तरह से अगर पाँच मई को ही ये खबर मिली थी कि यहाँ पर पटना में एक सेंटर पर पेपर लीक हुआ है, एक स्टूडेंट भी डिटेन हुआ था, आपने दस से ज़्यादा लोगों को गिरफ्तार किया था और उस सेंटर से जले हुए टुकड़े भी मिले थे। कहा जा रहा था कि कथित तौर पर वो लीक पे, पेपर के हैं, तो फिर आपने कार्रवाई क्यों नहीं की, इस संदर्भ में कोई एक्शन क्यों नहीं लिया? पहले नीट एग्जाम में सड़सठ छात्रों के 720 मार्क्स आने पर बवाल मचा था। मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा। एनटीए ने कहा कि ग्रेस मार्क्स की वजह से हुआ है, इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने ग्रेस मार्क्स को ही हटा दिया। दरअसल क्या हुआ कि एनटीए ने खुद ही कह दिया कोर्ट में कि हाँ वो भी मानते हैं कि ग्रेस मार्क्स गलत हैं, तो इसीलिए उन्होंने कहा कि हम इसको हटा रहे हैं, री एग्जामिनेशन कराएंगे। जिन पंद्रह छात्रों को ग्रेस मार्क्स दिए गए थे उनका दोबारा एग्जाम कराने का ऑप्शन उन्हें दिया। लेकिन अब छात्र कह रहे हैं कि ये पंद्रह का मामला नहीं है, क्योंकि पंद्रह में से 700 बच्चे क्वालिफाई किए थे, जिनमें से छह या आठ बच्चे हैं जो रैंक होल्डर हैं, तो अगर वो हट भी जाएंगे तो रैंक में कोई कमी नहीं आएगी। ये पंद्रह का आंकड़ा नहीं है, ये आंकड़ा कहीं ज्यादा बड़ा है, क्योंकि पिछली बार की तुलना में रैंक्स जो हैं हजारों की तादाद में जो हैं वो पीछे चली गई हैं।
आपको बता दें कि नीट एग्जाम में धांधली को लेकर सुप्रीम कोर्ट में अब तक दिन भर सुनवाई कई बार हो चुकी है। काउंसलिंग से लेकर ग्रेस मार्क्स तक पर अपना फैसला सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया है। हालांकि पेपर लीक समेत दूसरे मामलों पर 8 जुलाई को सुनवाई होनी है। सुप्रीम कोर्ट में पहली सुनवाई 11 जून को हुई, जिसमें काउंसलिंग पर रोक लगाने की मांग को खारिज कर दिया गया। इसके बाद 13 जून को ग्रेस मार्क्स को लेकर जो है वो अगली सुनवाई हुई, जिसमें अदालत ने ग्रेस मार्क्स के लिए कहा कि ग्रेस मार्क्स की जांच हो। ग्रेस मार्क्स उसके बाद खुद ही एनटीए ने कह दिया कि हाँ ग्रेस मार्क्स सही नहीं था, तो उन्होंने उसको हटा के दोबारा टेस्ट के लिए कहा कि हम दोबारा टेस्ट लेंगे, ऑप्शन देंगे, या तो दोबारा टेस्ट ले लीजिए या फिर जो नंबर आए उसमें से ग्रेस मार्क्स हटा के उसी रैंक को और उसी आधार पर जो री रैंक होगी उसको एक्सेप्ट कर लीजिए। जो छात्र जो ऑप्ट करेगा उसका रिजल्ट जो है 30 जून तक आना है और 6 जुलाई से काउंसलिंग शुरू हो जाएगी। 14 जून को पेपर लीक की सीबीआई जांच की मांग करते हुए एक याचिका आई, जिस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि 8 जुलाई को सुनवाई होगी। लेकिन सवाल छात्रों का यह है कि अगर 6 जुलाई से काउंसलिंग शुरू हो जाएगी, जो अभी रैंकिंग रिलीज होंगी, तो फिर 8 जुलाई की सुनवाई का कोई औचित्य नहीं रह जाएगा। नीट एग्जाम में धांधली को लेकर सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में ही सुनवाई नहीं हो रही है, बल्कि देश के अलग अलग राज्यों में भी हाई कोर्ट में भी याचिकाएं दाखिल हुई हैं, जिसमें रिजल्ट में जो आ, कमियां पाई गई हैं उसकी शिकायत की गई है। तो आपको बता दें सुप्रीम कोर्ट में Bilaspur high court, Delhi high court, Allahabad high court, Jabalpur high court, Calcutta high court, हालांकि एनटीए ने कहा है कि भाई आप सारी जो अलग अलग याचिकाएं हैं उनको कंपाइल करके एक ही जगह कर दीजिए, क्योंकि जो वर्सेस पार्टी है जिसके खिलाफ है वो एनटीए ही है, तो इसीलिए आमतौर पर ऐसा होता है कि जब मल्टीपल याचिकाएं जो हैं दायर की जाती हैं, एक ही अथॉरिटी से जवाब मांगा जाता है, तो याचिकाओं को कंपाइल करके उनकी सुनवाई की जाती है उन मैटर्स की, और सभी को जो है वो कंप्लेनेंट बनाया जाता है। तो आप देख रहे हैं Jabalpur high court, Calcutta high court, Allahabad high court, Delhi high court, Bilaspur high court से भी यहां पर याचिकाएं जो है दाखिल हुई हैं। नीट एग्जाम की तैयारी करने वाले छात्र और उनके अभिभावकों ने शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान से भी मुलाकात कर ज्ञापन सौंपा। नीट एग्जाम में हुई धांधली की जांच की मांग की, जिस पर धर्मेंद्र प्रधान ने छात्रों को आश्वासन दिलाया है कि एग्जाम में पेपर लीक नहीं हुआ है, किसी तरह की कोई गड़बड़ी नहीं हुई है। सिर्फ छह सेंटर पर गलत पेपर देने की दिक्कत हुई थी, जिसकी वजह से डिले हुआ, फिर ग्रेस मार्क्स दिए गए। उन्होंने कहा कि छात्रों के करियर से खिलवाड़ नहीं होने दिया जाएगा। इसके बाद IndiaTV के संवाददाता ने भी शिक्षा मंत्री से बात की। उन्होंने कोचिंग संचालक की भूमिका पर भी सवाल उठाए हैं।
इस वक्त हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं भारत सरकार के शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान। सर, इस कार्यकाल का आपने पदभार संभाला, लेकिन नीट विवाद जिस प्रकार से दिखा, एक बड़ी समस्या के तौर पर सामने आया, अब कम से कम समाधान निकला है।
सुप्रीम कोर्ट ने एक बहुत बढ़िया फैसला किया है। देखिए, देश में इस बार तेईस लाख तीस हजार विद्यार्थी परीक्षा दिए हैं, चार हजार सात सौ पचास सेंटर हुए हैं। इस बार नए 600 से ज़्यादा सेंटर नए खुले गए हैं। तेरह भाषा में परीक्षा हो रही है और चौदह विदेश की सेंटर में भी परीक्षा हो रही है। उनमें से छह सेंटर में कम समय मिला विद्यार्थियों को परीक्षा देने में, कुछ स्थानीय गड़बड़ी हुई, परीक्षा केंद्र देरी में खुला, इधर उधर कुछ हुआ।
जब कम समय मिलता है लोगों ने आपत्ति किया। उस समय में सुप्रीम कोर्ट के प्रदत्त एक फॉर्मूला था कि उसको दोबारा परीक्षा कराना या ग्रेस मार्क देना, तो एनटीए ने उनको ग्रेस मार्क दिया। ग्रेस मार्क देने में ध्यान में आया कि कुछ विद्यार्थी एकदम टपर हो गए, फिर कुछ विद्यार्थियों में उसके ऊपर संदेह और नाराजगी हुई। तब फिर एक बार एक कुछ शिक्षाविदों की कमेटी बनाई गई कि उसमें से पारदर्शी तरीका निकालो। फिर निकाला गया कि नहीं, उनको उस जो लोग परीक्षा कम समय मिला जिनको, उनको एक बार पुनः परीक्षा कर दिया जाए, री एग्जामिनेशन कर दिया जाए। उस फॉर्मूला को हमने सुप्रीम कोर्ट के सामने भी रखा। सुप्रीम कोर्ट ने उस फॉर्मूला को स्वीकृति दिया, कहा कि हाँ ये ठीक है। तो मेरे ख्याल से समाज समस्या का समाधान हो गया है। बाकी मैं विद्यार्थियों को आपके माध्यम से आश्वस्त करना चाहता हूँ, सरकार पारदर्शिता के पक्ष में है। अगर कोई एक आधा जगह पे कोई दोषी पाया जाएगा उसको भी बख्शा नहीं जाएगा।
गोधरा और पटना सेंटर को लेकर जिस प्रकार से विसंगतियां नजर आ रही हैं कि उड़ीसा के लोग भी जब गोधरा के सेंटर चूज कर रहे हैं, पटना में क्वेश्चन लीक,
देखिए, उसको पूरा पूरा थोड़ा अनुसंधान, दो प्रकार, अलग अलग प्रकार की खबरें आई है, उसको पूरा वहाँ के स्थानीय, वहाँ तो स्थानीय एजेंसियों की प्रोएक्टिवनेस के कारण ये सब समाधान ध्यान में भी आई है। उसको होने दीजिए, किसी को बख्शा नहीं जाएगा।
क्वेश्चन पेपर लीक हो रहा है, अपोजिशन ये आरोप लगा रहा है, मल्लिकार्जुन खड़गे तमाम तरह के आरोप लगा रहे हैं आप लोगों को।
देखिए, ये मैं उस विषय पे कोई उत्तर इसलिए देना नहीं चाहूंगा, प्रमाण हो जाए, कार्रवाई मैं आश्वस्त करता हूं, कड़ी से कड़ी कार्रवाई किया जाएगा।
ओवरऑल आप लोगों की परीक्षा कराने की पद्धति को लेकर कांग्रेस पार्टी निशाना साध रही है या फिर डीएमके?
ये तो उनके मन की हताशा की प्रक्रिया है। आज देश में एनटीए एक करोड़ से ज्यादा परीक्षा करवाता है, नीट कराता है, जेई कराता है, जेई एडवांस कराता है, सीयूईटी कराता है, सफलता के साथ कराता है। देश की युवाओं की सेंटिमेंट के साथ इस प्रकार की खेलना नहीं चाहिए।
आप अभिभावकों से मिले, बच्चों के अभिभावकों के साथ, जिस प्रकार से कोचिंग सेंटर का रोल है उसे कैसे देखते
देखो, मेरे को तो इस सारे घटना में एक आश्चर्य लगता है कि इनकी रुचि क्या है, ना विद्यार्थी है ना अभिभावक है। क्या उनकी कुछ हितों की अनदेखा हो रही थी क्या इसमें से, नई पद्धति से विद्यार्थियों को अच्छा प्रश्न मिले, कम बोझिला प्रश्न मिले, ग्रामीण इलाका का विद्यार्थी आए, गरीब विद्यार्थी आए, ये उनकी आपत्ति है क्या? ये तो एक व्यापक प्रश्न है।
हैं? आखिर में एक सवाल, जैसी विसंगतियां हैं, क्या आपको लगता है इस मामले की सीबीआई जांच कराई जानी चाहिए?
देखो, ये सारे विषय कोर्ट में तो कुछ लोग हैं, देखते हैं उस विषय पे
गोधरा और पटना ये दो केस तो सामने दिख रहे हैं कि कैसे कैसे विसंगति आई है,
क्या दिख रहा है। देखो, आप, आपने स्टडी किया है क्या? मैंने आपने रिपोर्ट के ऊपर क्या चर्चा करेंगे?
जो रिपोर्ट है।
मैंने जितना जानकारी रखा है कि दोनों के बारे में वहां के स्थानीय एजेंसियों ने कुछ काम किया है, कुछ प्रमाण वगैरह आया है, उसमें कुछ आ जाए और सारा विषय तो सुप्रीम कोर्ट के सामने रहेगा। व्यवस्था को क्यों हम तोड़ें? जो, जो पद्धति में जा रहा है उसको जाने दीजिए।